Hello everyone, welcome to Quantsapp. My name is Dharmendra. आज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूँ जो है Insider Trading. ठीक है, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के हिसाब से आपको ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। I mean regulatory framework के हिसाब से आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि Insider Trading क्या होता है। सो, इस वीडियो में मैं Insider Trading के बारे में डिस्कस करूंगा, ठीक है, कि आप देख सकते हो कि किस तरीके से Insider Trading होती है और किस तरीके से आप इस जंजाल से बच सकते हो, इस ट्रैप से बच सकते हो, क्योंकि बहुत सारे आप देखोगे स्कैमर्स हैं जो आपको इस जंजाल में फंसा सकते हैं। ठीक है, तो कैसे इनसे बचना है, ये होता क्या है, ये मैं आपको बताऊंगा, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, ताकि आप कोई भी कदम उठाए तो सोच समझ के उठाए, ताकि आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि आप जो ट्रेडिंग कर रहे हो वो सेफ है या नहीं। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं Insider Trading के बारे में। यहाँ पर मैंने टॉपिक का नाम दिया है Insider Trading in India, navigating the unethical pitfalls that threaten your investment. ठीक है, तो बहुत सारे लोग जो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उनके लिए Insider Trading के बारे में जानना बहुत जरूरी है। इवन आप देखोगे जो ट्रेड करते हैं, मतलब बीटीएसटी ट्रेड कर रहे हैं, आज उसको बाय करके एक दो हफ्ते के लिए, अ, छोड़ देते हैं, बाद में वो स्टॉक बहुत ऊपर जाता है, तो उनके लिए भी जानना जरूरी है कि Insider Trading क्या होता है। ठीक है, तो चलिए डिस्कस करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर देखूंगा आपको इंट्रोडक्शन टू Insider Trading। ठीक है, सो Insider Trading होता क्या है? Insider Trading refers to buying और selling of stock based on non public information. ठीक है, कुछ नॉन पब्लिक इंफॉर्मेशन आती है, जैसे मान लीजिए कि कोई भी पर्टिकुलर कंपनी है, चाहे वो IT company हो, चाहे वो फार्मा कंपनी हो या ऑटो कंपनी हो, ठीक है, तो उनकी कुछ अनपब्लिश्ड इंफॉर्मेशन होती है। ठीक है, चाहे वो उनके रिजल्ट से रिलेटेड हो या फिर जो उनके एनुअल जनरल मीटिंग में होने से पहले कुछ बातें होती है। ठीक है, मतलब कैसे कि उनके पास जैसे कोई प्रोजेक्ट आ गया हो या फिर कुछ लीगल फ्रेमवर्क में वो फंसे हो, ठीक है, जो कि गवर्नमेंट के हिसाब से, मतलब गवर्नमेंट ने उनको किसी, आ, कुछ गलत काम करते हुए उनको पकड़ा है, अरेस्ट किया है, जो भी उनके साथ किया गया है, तो कुछ बातें होती है जो ऑलरेडी सिर्फ कंपनी और गवर्नमेंट को पता होती है। ठीक है, ये पब्लिक में तभी आती है जब मीडिया उनको डिक्लेयर करती है या फिर सेबी या फिर जो गवर्नमेंट बॉडी है वो डिक्लेयर करती है। ठीक है, उनके आने के पहले जब ये इन्फॉर्मेशन आपके पास होती है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कि किसी के टच में आप जो ऑलरेडी, अ, इन सब ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में है, उन्होंने आपको ये टिप प्रोवाइड की, ठीक है, कि ऐसा ऐसा कुछ कांड हुआ है, ऐसा ऐसा मैं कहूँगा कि ऐसा ऐसा इस कंपनी के साथ कुछ गलत काम हुआ है, तो हम क्या सोचेंगे कि इसमें इसको बाय करते हैं, मतलब I am sorry, इसको सेल करते हैं, शॉर्ट करते हैं। ठीक है, तो आपने उसको शॉर्ट कर दिया, या फिर आप ये सोचिए कि कंपनी को बहुत अच्छा प्रोजेक्ट मिलने वाला है, अब ये पब्लिक करना तभी जब पूरा आ, मैं कहूँगा कि लीगल फ्रेमवर्क के द्वारा पूरा सिग्नेचर होता है, हम ये कहेंगे कि एमओयू साइन होता है दो, दो कंपनीज के बीच में, या जो भी मैं ये कहूँगा कि उन दोनों के बीच में जो अग्रीमेंट होता है, ये वो लोग पब्लिक करने से पहले आपके पास इन्फॉर्मेशन आ गया, आपने उसको बाय कर लिया, और जैसे ही वो इन्फॉर्मेशन पब्लिक हो गई स्टॉक ऊपर चला जाता है। ठीक है, तो ये Insider Trading का हिस्सा है। ठीक है, आपने जब भी बाय किया तो आप सेबी के स्कैनर में आ सकते हो कि आपने ये स्टॉक बाय किया है, किस हिसाब से बाय किया, आपको उनको जवाब देना पड़ता है। और अगर इसमें आप फंस गए तो आप एक ल-, बोलते बहुत ज़्यादा पेनल्टी भी लगती है, जेल भी हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप undisclose information, non public information से अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो, अन, अ, मतलब नॉन पब्लिक इंफॉर्मेशन से ट्रेड कर रहे हो, तो ये लीगल फ्रेमवर्क के अंदर आपको जुर्माना भी लग सकता है, जेल भी हो सकती है। This practice raises serious unethical concern and illegal in many jurisdiction including India. तो इसके इम्प्लीकेशन जानना बहुत ही क्रूशियल है इन्वेस्टर्स के लिए, बिकॉज आप ट्रेड कर रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो, तो आपको कंपनी की जो पब्लिक इंफॉर्मेशन है, पब्लिक इंफॉर्मेशन वो जान के आप करेंगे, मतलब सभी को बराबर मौका मिलना चाहिए। अभी कोई Insider Trading कर रहा है तो मतलब वो बराबर मौका नहीं है, तो इसके वजह से ये ज्यूरिसडिक्शन के अंदर में पेनल्टीज में लगती है और कंप्लीटली अनएथिकल होता है, ठीक है। हमने बहुत सी मूवीज भी देखी होगी जिसमें आपने देखा होगा कि Insider Trading किस तरीके से बताया गया, किस तरीके से नुकसान करता है, ठीक है। So insider trading occurs when individuals with privilege access to confidential information make trade based on the knowledge. तो जैसे कोई कंपनी है, अभी जैसे आप मान लीजिए कि कोई आईपीओ आने वाला है या फिर कोई बैंक है जिसके पास कोई, आ, मैं ये कहूँगा कि ऑडिट कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके पास वो, आ, क्या बोलते हैं, एक्सेस है इंफॉर्मेशन का, तो वो क्या करेंगे, ये इंफॉर्मेशन लीक कर देते हैं। अब जिसको लीक करेंगे वो ट्रेड करते हैं, ये भी ट्रेड करते हैं और दोनों फंसते हैं, ठीक है, जिसके वजह से बाकी इन्वेस्टर्स को भी नुकसान होता है। अभी उन्होंने क्या किया कि भले कुछ लीगल फ्रेमवर्क आया हो तो उससे कंपनी का इमेज थोड़ा गिर जाता है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि वो उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं, ठीक है, थोड़े दिनों में रेक्टिफाई हो जाएगा, जो भी कुछ, अ, कंपनी स्टेप लेके, अ, उसको रेक्टिफाई कर सकती है, गवर्नमेंट का जो भी रूल्स रेगुलेशन फॉलो करके उसको रेक्टिफाई करेगी, तो स्टॉक के प्राइस में ज़्यादा असर नहीं होता है। लेकिन यही चीज़ को एक गलत वे में प्र-, लोगों को बताया जाता है और स्टॉक के प्राइस पूरे गिर जाते हैं, तो जितने भी इन्वेस्टर्स उनका पैसा डूब जाता है। तो ये पूरा अनएथिकल प्रैक्टिस है। आपने कभी भी देखा हो किसी पर्टिकुलर स्टॉक का ऐसा गिरा, रूमर्स की वजह से गिरा हो, तो अनएथिकल प्रैक्टिस होती है, ठीक है। तो यहाँ पे this can distort the market fairness and lead to unethical advantage over other investors who do not have access to such information. जाहिर सी बात है जिनके पास इंफॉर्मेशन नहीं वो पीछे रह जाएँगे, जिनके पास इंफॉर्मेशन वो आगे रह जाते हैं, तो टोटली गलत है। जब तक ये पब्लिक नहीं होती है ये इंफॉर्मेशन किसी के पास नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर Insider Trading इस तरीके से की जाती है। अभी लीगल फ्रेमवर्क क्या है, जो सेबी है, security exchange and board of India, ये रेगुलेट करती है insider trading and prohibition of insider trading regulation outlines the legal consequences for individual and companies involved in such practice, emphasize the, emphasizing the need for transparency in, uh, in the market. तो जो सेबी है उन्होंने रेगुलेटरी गाइडलाइंस फ्रेमवर्क सब तैयार किया, ठीक है। उनका क्या, वो पूरे Insider Trading को रेगुलेट करती है। आपने देखा होगा बहुत सी क-, मूवीज में देखा होगा कि ये लोग क्या करते हैं, आप ये देखेंगे कि किसी पर्टिकुलर कंपनी का एक इंफॉर्मेशन ये लोग आगे देते हैं कि इसका प्रॉफिट अच्छा होने वाला है, या फिर आप देखोगे पंप एंड डंप का स्कीम भी होता है।
एक आ, ये कहेंगे नॉन एफ कंपनीज होती है जिसका आपको मैसेज आता होगा कि ये कंपनीज आगे जा सकता है, बाय करो। अभी भी बहुत सारे इंफॉर्मेशन मैंने देखा फेसबुक पे आते रहते हैं, छः रुपये का स्टॉक आपको करोड़पति बना देगा, आप इसमें एक लाख क्वांटिटी बाय करिए, ये साल भर में दो साल में ये सीधा छः सौ जाएगा, करोड़पति आप बन जाओगे। तो ये भी आप देखोगे इस तरीके का पंप एंड डंप स्कीम होता है। छः रुपये में आप बाय करोगे, जैसे ही वो दस बीस या मान लो पचास साठ भी जाता है, वहां पर जो प्रमोटर्स हैं वो सेल करना शुरू करते हैं और पूरा प्राइस क्रैश हो जाता है। आपने जहां पर बाय किया है वहां पर लॉस होना था। ये क्या करते हैं, ये इंफॉर्मेशन को आगे बढ़ाते रहते हैं, फेक इंफॉर्मेशन होता है, बढ़ाते रहते हैं, ठीक है। इन्होंने एक रुपये पे बाय किया, आपको दस बीस रुपये पे बाय करवाते हैं, ठीक है। तो ये चीज को जानना जरूरी है। पंप एंड डंप्स का स्कीम है, ठीक है। Insider Trading में भी आ जाता है ये। यहां पर आप देखोगे Insider Trading में क्या बोला जाता है कि insider trading regulation outline the legal consequences for individuals. So banking में कोई बैंक्स में हो गया या फिर लॉयर्स हो गए, उनके पास कुछ इंफॉर्मेशन है because वो किसी पर्टिकुलर कंपनी का लीगल मैटर संभाल रहे हैं, ठीक है, तो उनसे भी कुछ इंफॉर्मेशन लीक हो जाती है। अब जो भी लीक करते हैं वो इंफॉर्मेशन किसी को मिल जाती है, तो ट्रेडर्स क्या करते हैं, इन्वेस्टर्स क्या करते हैं, वही इंफॉर्मेशन का फायदा उठा के वहां पर बाइंग करते हैं। तो जो भी कंपनीज होते हैं उनके लीगल सीए ये सबसे कहीं ना कहीं ना कहीं ना कहीं से आ, जो इन्फॉर्मेशन है कहीं ना कहीं से लीक होता है। जो अनएथिकल प्रैक्टिस करेगा वो लीक करेगा, जो नहीं करते हैं, क्योंकि इनको भी हम ये कहेंगे कि इनका पूरा एथिकल प्रैक्टिस होता है, लॉयर्स, बैंकर्स, सीएस, ठीक है, इनको इनके पास मैं कहूँगा ऑब्लिगेशंस होता है कि ये गवर्नमेंट से ही शेयर करें जो जो जिस शेयर करनी है, ठीक है। ये किसी को शेयर नहीं करते हैं without without you can without मैं ये कहूँगा कि विदाउट एनी लॉफुल ऑब्लिगेशंस, ठीक है, विदाउट एनी लॉफुल ऑब्लिगेशंस ये नहीं शेयर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं देखूंगा कहीं ना कहीं से कोई एक होता है जो क्लर्क होता है कोई कहीं, वो इन्फॉर्मेशन लीक करता है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि कहीं से भी अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन मिलती है किसी कंपनीज के बारे में, तो अगर आप उसमें ट्रेड करते हो तो सेबी के स्कैनर में जरूर आते हो, ठीक है। क्योंकि जाहिर सी बात है यहाँ पर होता क्या है कि जो ट्रेड करने वाले तो उनके पास पैसा, क्योंकि इन्फॉर्मेशन किसी छोटे मोटे रिटेलर्स के पास नहीं आती है, ये बड़े बड़े लोगों के पास है, तो वो, वो भी रिटेलर्स में भी आते हैं कि वो रिटेलर्स को सबको बोलना शुरू करते हैं। आपने कई बार देखा होगा कि एक व्हाट्सअप ग्रुप होता है, टेलीग्राम ग्रुप होता है, जिसके अंदर आपको भेजा जाता है कि ये कंपनी का ऐसा ऐसा, इसको बाय करो। याद रखिए वो टेलीग्राम में जितने लोग हैं सबके ऊपर लीगल एक्शन लिया जा सकता है, वो व्हाट्सअप में जितने सबके ऊपर लीगल एक्शन लिया जाता है। तो ऐसे ग्रुप से प्लीज प्लीज एग्जिट कर लीजिए, क्योंकि वो जो स्कैम कर रहे हैं वो सबके साथ स्कैम हो रहा है, तो आप भी वो स्कैम का हिस्सा बन जाते हो, ठीक है। तो वहाँ से एग्जिट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि सेबी सबके ऊपर ध्यान देती है, जिसको भी पकड़ते हैं उनका सब चीज़ बंद हो जाता है, ट्रेडिंग, फिर आपको जुर्माना होता है, जेल होती है, ठीक है, फिर कभी हम इस मार्केट में आ, कदम नहीं रख सकते, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, ये सभी जो कॉन्सिक्वेंसेस होता है, लीगल कॉन्सिक्वेंसेस आउटलाइन करके रखते हैं कि आपके साथ क्या-क्या हो सकता है अगर आप ये गलत काम करते हो तो, ठीक है।
टाइप्स ऑफ Insider Trading, तो यहाँ पर दो तरीके का ट्रेडिंग होता है, एक लीगल होता है, एक इलीगल होता है। अभी लीगल Insider Trading भी होता है, होता कैसे है यहाँ पर देखिए। Legal insider trading occurs when company executives buy or sell stock and report their trade to regulatory authorities. मतलब उन्होंने क्या किया, किसी कंपनी का, अ, स्टॉक को बाय किया है, ठीक है, और इसी चीज को वो अथॉरिटी को, अ, रिपोर्ट भी करते हैं कि मैंने पर्टिकुलर स्टॉक को बाय किया है, ठीक है। तो ये होता है कि क्या ये इंफॉर्मेशन के हिसाब से करते हैं? बिल्कुल नहीं, ठीक है। देखिए अगर मेरे पास इंफॉर्मेशन है, ठीक है, तो मेरे पास अगर मैं किसी पर्टिकुलर स्टॉक को मुझे बाय करने की अथॉरिटी नहीं होती है, स्पेसिफिकली उस के, उस केस में जिस केस के जो पर्टिकुलर कंपनी का केस मैं हैंडल कर रहा हूं, मुझे बिल्कुल अथॉरिटी नहीं होगी बाय करने के लिए, ठीक है। ये होता है कि अगर मैं कोई बाय कर रहा हूं तो मेरे पास लॉक इन पीरियड होता है कि मैं छह महीना, एक साल, दो साल मुझे बाय करके होल्ड करना है। तो अगर मैं किसी कंपनी में बड़ी क्वांटिटी में जब बाय कर रहा हूं, ठीक है, तो Insider Trading के हिसाब से जो रूल्स है मुझे सेबी को बताना होगा, ठीक है। अगर कंपनी किसी में होल्ड भी करती है तो सेबी को बताती है। इलीगल वाले में क्या होता है कि वो अनडिस्क्लोज इंफॉर्मेशन को यूज करती है। यहां पर क्या होता है कि ये जो लीगल इनसाइडर्स जो ट्रेडिंग जो करते हैं, ल-, जो लीगल होता है, इसमें इंफॉर्मेशन उनके पास जो होती है वो मैं ये कहूँगा कि ज़्यादा ये नहीं होते, मतलब मैं ये कहूँगा कि ज़्यादा क्रूशियल नहीं होती, थोड़ी बहुत होती है। एकदम जो क्रूशियल होगी उसमें किसी को भी अलाउड नहीं है, ठीक है, we knows that. Alright, तो चलिए आगे देखते हैं कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं, ठीक है। Insider trading can result in significant penalties including fines and imprisonment, जो मैंने आपको बताया। It also damages the integrity of financial market and erodes public trust. अभी जाहिर सी बात है अगर मैं Insider Trading करता हूं तो जो लोग हैं, जो पब्लिक है, उनका ट्रस्ट जो मार्केट से उठ जाएगा, they will exit the market. और स्टॉक मार्केट जो इतना ग्रो कर रहा है, जिसमें हम ट्रेडिंग करते हैं, पैसा बनाते हैं, ये क्रैश होगा, नीचे गिर जाएगा। बाहर से जो इन्वेस्टर्स हैं उनका भी कॉन्फिडेंस गिर जाएगा, जो F I S D I जो हम बोलते हैं वो सब इसमें से पैसा पुल आउट करेंगे, मार्केट क्रैश होगा, ठीक है, क्योंकि सब इनसाइडर बेस पर कर रहे हैं, राइट। तो फिर उसमें वो क्यों जाएँगे, अनएथिकल प्रैक्टिस है, एथिकल प्रैक्टिस है ही नहीं, ठीक है। तो अनएथिकल प्रैक्टिस जब भी बढ़ना शुरू करती है, लोगों का ट्रस्ट गिर जाता है, मार्केट क्रैश होता है और काफी लोगों का पैसा डूबता है। इन्वेस्टर, इन्वेस्टर्स के साथ सबसे बड़ी धोखाधड़ी होती है Insider Trading, ठीक है। सो यहाँ पे सबको अफेक्ट करता है, इन्वेस्टर्स एंड ओवरऑल इकोनॉमी। आप जब ओवरऑल इकोनॉमी की बात करेंगे तो पूरा इकोनॉमी, ठीक है। सो आइडेंटिफाइंग, हम आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं? Direct, uh, detecting insider trading can be challenging, ठीक है। अब ये चैलेंजिंग होता है, डायरेक्टली मैं आइडेंटिफाई तो कर नहीं पाऊंगा, ठीक है। तो look for unusual trading pattern, sudden spike in stock prices और news releases that coincide with significant trades. Staying informed and vigilant can help mitigate risk. जैसे मैंने बताया, आप किसी ग्रुप में एट, ग्रुप में अटैच होते हैं, ज्वाइन होते हैं, या फिर आप एक इरेगुलर पैटर्न आप देख रहे हो तो समझ जाइए कि यहाँ पर प्रॉब्लम चल रही है, ठीक है। और हम ये भी देख सकते हैं कि कोई कंपनी ने न्यूज़ दिया, इसके पहले ये स्टॉक इधर उधर चला गया है, इसका मतलब वो न्यूज़ से कोइंसाइड करे, इसका मतलब ऑलरेडी इसमें Insider Trading हो चुकी है, ठीक है। या फिर आपको कहीं पर भी कि कोई जो अथॉरिटी है या फिर कोई मैं कहूँगा कि जो पर्सन है जो उससे अटैच्ड है वो आपको इन्फॉर्मेशन पास करा, समझ जाइए कि आप ये लीगल पैरामीटर्स के अंदर में मतलब आप कानूनी दांव पेच में फंस रहे हैं, ठीक है। अगर आपने ट्रेड लिया उससे अनडिस्क्लोज इन्फॉर्मेशन लग के तो आप बिल्कुल फंसने वाले हो, ठीक है। सेबी उसके ऊपर जरूर एक्शन लेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे ना कुछ अलग-अलग पैटर्न्स, कुछ सारी चीज़ें मुझे देखनी पड़ती है, ठीक है। कई बार जो सर्कुलेट होकर मैसेज आता है तो मुझे उसको देखना पड़ता है, जांचना पड़ता है। सिंपल है, डेटा देख के, पैटर्न देख के, फंडामेंटल देख के वो स्टडी करके आप इन्वेस्ट करिए, उसमें आपको काफ़ी अच्छा पैसा बन सकता है। लेकिन Insider Trading करके आपको कुछ दिनों तक बन सकता है, क्योंकि जब आप फंसोगे आपको पेनल्टी देना पड़ेगा, पैसा भी देना पड़ेगा, सारे एसेट आपके सीज कर लिए जाएँगे। आपने ये देखा होगा कई मूवीज में दिखाया गया वो एसेट सीज होते हैं, गवर्नमेंट आपको वो नहीं देने वाली, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस चीज़ को ध्यान से समझिए, ठीक है। Ethics in investing is very important. Investors must adhere to ethical standard to foster trust in the market, ठीक है। अगर मैं एथिकल स्टैंडर्ड्स, एथिकल प्रैक्टिस नहीं कर रहा हूँ, एथिकल स्टैंडर्ड्स को दिमाग में रख के मैं ट्रेड नहीं कर रहा हूँ, इन्वेस्ट नहीं कर रहा हूँ, तो मार्केट का जो मैं कहूँगा सेंटिमेंट से पूरा बिगड़ जाएगा, मोरालिटी गिर जाएगी, ठीक है। तो जो ट्रस्ट है मार्केट में बना रहा है तो मुझे एथिकल स्टैंडर्ड को फॉलो करना पड़ेगा। Engaging in inter, uh, insider trading not only jeopardize individual investment but also undermine the principle of fairness and transparency. Principle of fairness and transparency is vital for investors, is vital for economy, is vital for traders, is vital for everybody who is, in, in, who is involved in financial market. Financial market में जो जो इन्वॉल्व है, यहाँ पर मैं कहूँगा principle of fairness and transparency आपको बिल्कुल भी फॉलो करनी है, बिल्कुल फॉलो करनी है, ठीक है। तो हमने समझ गए, ठीक है। सो यहाँ पर प्रोटेक्टिंग योर इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो to safeguard your investment remain educated about the market regulations, ठीक है। मार्केट रेगुलेशन के बारे में समझिए, अगर आपको इन्वेस्टमेंट बचाना है, ये सस्पिशियस एक्टिविटीज को रिपोर्ट करिए, अगर कहीं पर आपको मिलता है तो उसको जरूर रिपोर्ट करिए कि ये इनसाइडर इंफॉर्मेशन है, आपके पास कहाँ से आया, मैं इसको सेबी उसको रिपोर्ट करूँगा, मैं इसको, आ, जो भी, आ, फॉलोइंग अथॉरिटी में रिपोर्ट करूँगा, मेल करूँगा। तो, आ, इससे ये होगा कि इन्वेस्टर्स का पैसा भी बचेगा, ठीक है। आप भी एक प्रिंसिपल को फॉलो कर रहे हो, आप भी एक अच्छा काम कर रहे हो, ठीक है, तो आपका भी नाम होगा, ठीक है। तो that is a good thing, ठीक है। तो ये आप क्या कर रहे हैं, पूरे मार्केट को बचा रहे हैं, सिर्फ आप खुद को नहीं बचा रहे हैं, पूरे मार्केट को बचा रहे हैं। तो ये बात को समझिए, ठीक है। तो एक रोबस्ट इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी बनाइए based on research and, uh, research and analysis rather than insider information, ठीक है। तो एक रोबस्ट स्ट्रैटेजी बनाइए, ठीक है। हमारा Quantsapp एप्लीकेशन में बहुत सारा टूल है, बहुत सारा डेटा है जो आपको एक रोबस्ट स्ट्रैटेजी बनाने में हेल्प करेगा, आप उसको लेकर स्ट्रैटेजी बना सकते हो। Insider Trading अनसर्टेनिटी से बचना है तो ऑप्शन स्ट्रैटेजी से हेजिंग है, आप उसको यूज करके अपना इन्वेस्टमेंट पूरा बचा सकते हो, ठीक है।
ऑलराइट, केस स्टडीज, कुछ केस स्टडीज थे इंडिया में, ठीक है, सेवरल हाई प्रोफाइल केस जो थे Insider Trading में, ठीक है, ये बहुत सारे केस स्टडीज हैं, ठीक है, जैसे कि हमने देखा है वो हर्षद मेहता है, उसके पहले भी आप 2008 का क्राइसिस है, ठीक है, उसके पहले भी बहुत सारे आप देखोगे कि यूएस में हुआ था, इंडिया में हुआ था, बहुत सारे Insider Trading है। अभी भी आप कहीं ना कहीं न्यूज़ पढ़ेंगे तो उसमें कुछ ना कुछ आता रहता है। तो केस स्टडी को पढ़िए, देखिए गवर्नमेंट ने क्या एक्शन लिया, देखिए उनकी ज़िंदगी कैसे बर्बाद हो गई, ठीक है। तो ये चीज़ को पढ़िए, देखिए और इन चीज़ से आप बच सकते हो, ठीक है। ऑलराइट, सो कंक्लूजन ये है कि स्टे इन्फॉर्म्ड, ठीक है, आपको पूरा पता है कि इम्प्लीकेशन क्या हो सकते हैं Insider Trading के लिए, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वाइटल है इन्वेस्टर्स के लिए। तो जो भी चीज़ मैंने आपको बताई है इसको पूरे तरीके से पढ़िए, नेविगेट करिए and adhere to ethical standards, you can protect your investment and contribute to more transparent financial market, ठीक है। एथिक्स हर जगह इंपॉर्टेंट है, चाहे कहीं पर भी हो, कोई भी बिजनेस कर रहे हो, कोई भी जॉब कर रहे हो, एथिकल स्टैंडर्ड को जब हम फॉलो करते हैं तो हम खुद का फायदा नहीं करते हैं, हम ओवरऑल पूरे सराउंडिंग्स का, पूरे इकोनॉमी का फायदा करते हैं, ठीक है। सो, इंसानियत के तौर पे भी, ट्रेडिंग के तौर पे भी, बिजनेस के तौर पे भी सब में एथिक्स लगता है, तो सब में फ़ायदेमंद है, ठीक है। सो आई होप आपके सेशन पसंद आएगा, आया होगा। हमने पूरा Insider Trading के बारे में जाना, एथिकल स्टैंडर्ड्स के बारे में जाना। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और भी ऐसे जानकारीपूर्ण वीडियो जाने के लिए Quantsapp से जुड़े रहिए। मैं धर्मेंद्र राजभर, आपका धन्यवाद।